भौपाल के मारियट होटल से परदेश में सियासी उठा पठक जारी है कांगरेस के विदायक लागतार तीस्टें दिन होटल मैरियट्स में रुके हो हैं मंगलवार को कांगरेस की बडे नेताओं का विदावक्व के पास पोहूंचने का सिलसलाज जारी रहा बैंगलूरू में सिंध्या गुट के बागी विधायकों के आरोपों पर मंति सज्जन सिंग वर्मा ने कहा कि वे पैसे कमाने के लिए आये थे इसलिए ऐसे या रोप लगा रहे हैं उन्होंने यह भी कहा कि शेतर के लोग बागी विधायकों के घरों पर पत्थर फेंक रहे हैं लोग उनकी धोके बाजी से परिशान हैं वर्मा ने यह भी कहा कि कांग्रेस की तरफ से भी मंगरवार को एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई कांग्रेस भी कोर्ट से 16 विधायकों को बैंगलूर से वापस लाने की मांग करेगी कोर्ट से अपिल करेंगे कि दोनों याचिकाओं पर एक साथ फैसला सुनाया जाएं भाजपा की तरफ से सोंवार को शिवराज सिंग ने सुप्रीम कोर्ट में आजका दाखिल की थी इसमें राजपाल के अदेश के बाद भी फ्लोर टेस्ट ना कराने को लेकर चुनोती दी गई विधायकों से मिलने होटल पहुंचे दिग वजय के भाई लक्षन सिंग ने कहा भागी विधायकों ने सरकार से नराज हैं ये उनका अधिकार है विधायकों ने भाषपा में भी जाने से इंकार कर दिया अगर वे सब भाषपा में चले जाते हैं तब सरकार पर संकट होगा अगर नहीं जाते तो सरकार बच जाएगी शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल